हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रश्न बैंक के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि mpboard ने प्रश्न बैंक जारी किए हैं और प्रश्न बैंक आने के बाद स्टूडेंट्स के मन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न बनी हुई है कि हमें प्रश्न बैंक से तैयारी करना चाहिए, परीक्षा अध्ययन से पढ़ना चाहिए, परीक्षा बोर्ड से पढ़ना चाहिए। और इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको प्रश्न बैंक के बारे में अभी जानकारी नहीं है कि प्रश्न बैंक कहाँ से डाउनलोड करना है, प्रश्न बैंक क्या होते हैं। तो आज इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रश्न बैंक कहाँ से मिलेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में हमें प्रश्न बैंक कहाँ से मिलेंगे, इसके बाद क्या प्रश्न बैंक से पेपर आएगा या फिर नहीं आएगा, और प्रश्न बैंक या परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध हमें कहाँ से पढ़ना चाहिए। तो इन तीनों पॉइंट्स को हम डिटेल में कवर करेंगे और इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर mpboard के स्टूडेंट्स के लिए फुल स्टडी मटेरियल अपलोड किया जाता है। और टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि यहाँ पर आपको पीडीएफ मिलेंगे जो भी प्रश्न बैंक होंगे हिंदी या फिर इंग्लिश मीडियम में। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन। इंडिया का best education platform class six से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स के लिए खुशखबरी लेकर आ चुका है। अगर आप अनअकैडमी द लर्निंग ऐप पर आस्क का डाउट फीचर में सात डाउट पूछते हैं तो आपको एक महीने के लिए क्रिएटिव कॉर्नर का कोर्स बिल्कुल फ्री में मिल सकता है, जिसमें आप magic, game tricks, app creation, robotics और कोडिंग सीख सकते हैं। वहीं अगर आप क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं तो आपको दस डाउट पूछने होंगे और आप board exam की तैयारी के लिए प्लस सब्सक्रिप्शन पंद्रह दिनों के लिए बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। लेकिन यह ऑफर 31 मार्च तक वैलिड है, तो जल्दी कीजिए। तो सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करना है या फिर अपडेट करना है, और डाउनलोड करने के बाद आपको साइन अप करना है और उसके बाद आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करना है जिस क्लास में आप हैं। इसके बाद आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, हिंदी या फिर इंग्लिश, आप यहाँ से लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। देन आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है और जो अनअकैडमी का न्यू फीचर है आस्क का डाउट, वो आपको दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और इसके बाद स्टूडेंट्स जिस क्वेश्चन में आपको डाउट है, दिक्कत आ रही है, उस क्वेश्चन की पिक्चर आपको क्लिक करना है या फिर आप गैलरी से भी अपलोड कर सकते हैं। और इसके बाद आपको पिक्चर को क्रॉप करना है। क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। और इसके बाद लास्ट स्टेप यहाँ पे बचता है कि जिस सब्जेक्ट का क्वेश्चन आपने यहाँ पे अपलोड किया था उस सब्जेक्ट को यहाँ से सिलेक्ट करना है और आप सिलेक्ट करेंगे सब्जेक्ट को, उसके बाद यहाँ पे सॉल्यूशन आ जाएगा, फुल सॉल्यूशन आपके सामने आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको आंसर मिल जाएगा। ऑप्शन में है। तो चलिए अब हम सबसे पहले बात करते हैं प्रश्न बैंक कहाँ से मिलेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, प्रश्न बैंक आपको सबसे पहले विमर्श पोर्टल जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। विमर्श पोर्टल पर mpboard द्वारा अपलोड किए गए हैं, जो कि वेबसाइट है टीचर्स के लिए। तो विमर्श पोर्टल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। इसके साथ साथ आप W W dot my study Jankari dot com website से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा देखिए गवर्नमेंट स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं, इनके लिए स्कूल में question bank बांटे जा रहे हैं, प्रश्न बैंक बांटे जा रहे हैं। आप सभी ने थंबनेल में देखा होगा कि एक पिक्चर दिखाई गई थी जिसमें बच्चों को प्रश्न बैंक बांटे जा रहे हैं। तो अगर आप गवर्नमेंट स्कूल से हैं तो आपको प्रश्न बैंक मिल गए होंगे, अगर नहीं मिले हैं तो एक से दो दिन बाद मिल जाएंगे। तो यहाँ से आप प्रश्न बैंक डाउनलोड कर सकते हैं, वेबसाइट पर जाके, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आपको स्कूल में मिल जाएंगे। और जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए हमारे इस चैनल पर डेली वीडियोस अपलोड होते हैं और टेलीग्राम ग्रुप पर भी आपको मिल जाएंगे और लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इंग्लिश मीडियम में भी डाउनलोड कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं प्रश्न बैंक से पेपर आएगा या फिर नहीं आएगा और परीक्षा अध्ययन, परीक्षा बोध या फिर प्रश्न बैंक हमें कहाँ से पढ़ना चाहिए। क्योंकि देखिए सभी स्टूडेंट्स के पास परीक्षा अध्ययन होगी या फिर परीक्षा बोध, इन दोनों में से कोई एक बुक आपके पास होगी। और इसके बाद mpboard ने प्रश्न बैंक भी जारी किए हैं। तो स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं कि सर परीक्षा अध्ययन, परीक्षा बोध से तैयारी करें या फिर प्रश्न बैंक से करें, इसके ऊपर एक वीडियो बनाइए। तो देखिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि प्रश्न बैंक से पेपर आएगा या फिर नहीं आएगा। तो स्टूडेंट्स इसके ऊपर ऑलरेडी हमने एक वीडियो बना के रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको भी देख सकते हैं। और जी हाँ बिल्कुल, देखिए सबसे पहले तो देखिए प्रश्न बैंक अगर जारी किए गए हैं तो mpboard ने कुछ सोच समझकर जारी किया होगा। आप सभी ने यूट्यूब पर कुछ वीडियोस देखे होंगे, उनमें बताया जाता है कि प्रश्न बैंक से पेपर नहीं आएगा, लेकिन बच्चों ऐसा नहीं है। प्रश्न बैंक आपको करना है। mpboard ने अगर प्रश्न बैंक जारी किए हैं तो कुछ सोच समझकर जारी किए होंगे। ऑलरेडी mpboard ने तीन से चार बार एग्जाम पैटर्न बदला है, ब्लूप्रिंट बदला है, तो बच्चों की पढ़ाई में नुकसान हुआ है। और mpboard ये नहीं चाहेगा कि mpboard का रिजल्ट बिगड़े, और mpboard यही चाहेगा कि रिजल्ट अच्छा रहे हमारा। और इस वजह से mpboard ने अब बच्चों को प्रश्न बैंक दिए हैं और गवर्नमेंट स्कूल में प्रश्न बैंक से ही बच्चों तैयारी कराई जा रही है। सिर्फ प्रश्न बैंक सॉल्व कराए जा रहे हैं, परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोर्ड से पढ़ाया नहीं जा रहा है। तो आपको प्रश्न बैंक तैयार करना है, क्योंकि जो क्वेश्चन मैंने आपको दिए थे आईएमपी, जो हमने सीरीज स्टार्ट की थी आईएमपी क्वेश्चन की, अगर हम उन क्वेश्चन को देखें और अगर आपने उन क्वेश्चन को पढ़ रखा है तो आप प्रश्न बैंक को देखेंगे और इससे तैयारी करेंगे तो इसमें भी वही क्वेश्चन है। मीन्स जो क्वेश्चन प्रश्न बैंक में है इनको हम पहले तैयार कर चुके हैं, आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराए गए हैं। तो स्टूडेंट्स प्रश्न बैंक आपको पढ़ना है, बिल्कुल पढ़ना है। अब इसके बाद देखिए प्रश्न बैंक से मैं ऐसा भी नहीं कह रहा हूं कि पूरा पेपर आपका प्रश्न बैंक से ही आएगा कि 90 टू 100 परसेंट प्रश्न बैंक से आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। प्रश्न बैंक पढ़ना है, प्रैक्टिस के लिए भी दिए गए हैं और इनसे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे क्योंकि यहाँ पर मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है प्रश्न बैंक में। और इसके अलावा जो क्वेश्चन प्रश्न बैंक से बच जाते हैं उसके लिए आईएमपी सीरीज़ हमारी चल रही है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। और अब हम बात करते हैं कि प्रश्न बैंक या परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध कहाँ से पढ़ना चाहिए। तो देखिए बच्चों, आपने दो में से कोई एक बुक खरीदी होगी, परीक्षा अध्ययन और परीक्षा बोध। तो जिस तरीके से आप इनसे पढ़ाई कर रहे थे उसी तरीके से करते जाइए और साथ में प्रश्न बैंक को करिए। प्रश्न बैंक का एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है। इसके साथ साथ सबसे पहले देखिए प्रश्न बैंक को कीजिए। प्रश्न बैंक को करने के बाद आप परीक्षा अध्ययन या फिर परीक्षा बोध को कीजिए, लेकिन दोनों जगह से पढ़ते रहिए। ऐसा भी नहीं है कि पूरा पेपर प्रश्न बैंक से बन जाएगा या फिर परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध से बन जाएगा, तो दोनों जगह से पढ़ते रहिए। और स्टूडेंट्स कोई भी दिक्कत आए तो एक बार कमेंट करके हमें बताइए। तो चलिए स्टूडेंट्स, आई होप आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे, और अगर अभी भी कोई डाउट बचा है तो एक बार कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही।